दोस्तों स्वागत है सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम लाए हैं दोस्तों यूपी बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए हम लाए हैं साइंस का Syllabus, विज्ञान का Syllabus, कक्षा 10 विज्ञान का Syllabus की क्या-क्या आपको पढ़ना पड़ेगा 70 अंक का प्रश्न पत्र देने के लिए, और आपको कितने टॉपिक्स पढ़ने चाहिए और आपके लिए कौन से टॉपिक्स ठीक हैं पढ़ने के लिए और कौन से टॉपिक्स नहीं ठीक हैं। ऐसा ना हो कि आप दूसरी चीज़ें पढ़ते रहो और आपके Syllabus की चीज़ें छूट जाए और आपका Syllabus इनकम्प्लीट रह जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विज्ञान कक्षा 10 का Syllabus है ये UP बोर्ड 2021 और आने वाले वर्षों में भी यह लागू रहेगा जब तक कि Syllabus बदला नहीं जाता। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे कि कक्षा 10 विज्ञान है दोस्तों, और यहाँ पर इसमें 70 अंक की लिखित परीक्षा एवं 30 अंक की प्रयोगात्मक या प्रैक्टिकल या प्रोजेक्ट कार्य होता है। न्यूनतम उत्तीर्णांक 23 और 10 है, यानी कि थ्योरी में आपको 23 अंक प्राप्त करने हैं और जबकि प्रैक्टिकल में आपको 30 में से 10 अंक प्राप्त करने हैं। यूनिट कौन कौन सी है? यूनिट दोस्तों कुल 5 यूनिट हैं। पहली यूनिट है हमारी रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार, 20 नंबर की यूनिट है। दूसरा हमारी यूनिट है जैव जगत, ये भी 20 नंबर की यूनिट है। तीसरा है हमारे प्राकृतिक घटनाएं, ये दोस्तों 12 नंबर की यूनिट है। चौथी यूनिट है, फोर्थ यूनिट है विद्युत का प्रभाव, 13 अंक की यूनिट है। और पांचवी इकाई है, पांचवी यूनिट जो है दोस्तों प्राकृतिक संसाधन, ये 5 नंबर की यूनिट है। तो टोटल मिलाकर यहाँ पर 70 अंक बन जाते हैं, 30 हो जाएंगे भाई सब आपके प्रैक्टिकल या प्रोजेक्ट के। टोटल मिलाकर आपके 100 नंबर का विषय हो गया। अब यहाँ पर पहली जो यूनिट है उसमें आपको क्या-क्या पढ़ाया जाएगा या आपको क्या-क्या तैयार करना पड़ेगा या क्या-क्या आपको पढ़ना है वो देखिए। पहली यूनिट में आपको पढ़ना है सबसे पहले रासायनिक अभिक्रियाएं पढ़नी होंगी। पहली यूनिट का नाम है दोस्तों रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार। इसमें आपको रासायनिक अभिक्रियाएं पढ़नी होंगी। रासायनिक समीकरण क्या होता है, संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है, संतुलित रासायनिक समीकरणों का तात्पर्य क्या है, उदासीनीकरण अभिक्रिया, ये सारी चीज़ें पढ़नी होंगी, अच्छे से आपको समझना होगा। उपचयन और अपचयन क्या होता है। फिर आपको अम्ल, क्षार और लवण, दोस्तों एक इकाई में कई सारे चैप्टर होते हैं, कई सारे पार्ट हो सकते हैं, इसलिए यहाँ पर 5 यूनिट में आपको कई सारे चैप्टर पढ़ने को मिलेंगे। पहला चैप्टर था रासायनिक अभिक्रियाएं पहली यूनिट का, दूसरा है अम्ल, क्षार और लवण। इसमें आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ब्लीचिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा है, धावन सोडा है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, इन सब केमिकल के निर्माण यानी कि बनाया कैसे जाता है और इनके उपयोग क्या हैं, गुणधर्म क्या हैं। फिर आता है आपका नेक्स्ट चैप्टर धातु एवं अधातु। अब धातु तथा अधातुओं के गुणधर्म, सक्रियता श्रेणी, इनके गुणधर्म क्या हैं, संक्षारण यानी कि जंग लगना बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है ये।
अगला है हमारा कार्बनिक यौगिक। कार्बनिक यौगिक में दोस्तों एल्केन, एल्कीन, एल्काइन से शुरू करते हैं। संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन और कार्बनिक यौगिक जिसमें कार्बन पाया जाता है उन्हें कार्बनिक यौगिक कहते हैं। उनके गुणधर्म क्या होंगे वो सब पढ़ना पड़ेगा और आपको सबसे बड़ी बात आईयूपीएसी नामकरण पढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट चैप्टर हमारा तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। इसमें आपको मेंडलीव की आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी पढ़ाई जाती है। जो मेंडलीव की पुरानी आवर्त सारणी थी उसके दोषों को पढ़ाया जाता है, उसके गुणों को पढ़ाया जाता है, क्या कमी थी जिस जिसके कारण पुरानी आवर्त सारणी को नई में बदलना पड़ा या नई आवर्त सारणी अब अधिक मान्य है क्यों। यूनिट सेकंड स्टार्ट हो गई दोस्तों। यहाँ पर जैव प्रक्रम, सबसे पहले यूनिट टू का फर्स्ट चैप्टर है जैव प्रक्रम। इसमें सजीव पौधे तथा जंतु में पोषण क्या है, श्वसन क्या है, परिवहन, उत्सर्जन की मूल अवधारणा आपको पढ़नी है। फिर आपका दूसरा चैप्टर है जंतुओं तथा पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय। इसमें पौधों में दिशिक गति, पादप हार्मोनों का परिचय, जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय, तंत्रिका तंत्र, ऐच्छिक पेशियां तथा अनैच्छिक पेशियां, प्रतिवर्ती क्रिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज प्रतिवर्ती यानी कि रिफ्लेक्स एक्शन हर साल पूछा जाता है। रासायनिक समन्वय, जंतुओं में हार्मोन, ये आपको पढ़ाया जाएगा। अगला है हमारा प्रजनन। यहाँ पर आपको जंतुओं तथा पौधों में प्रजनन दो प्रकार का होता है, लैंगिक तथा अलैंगिक। प्रजनन स्वास्थ्य क्या होता है, आवश्यकता, परिवार नियोजन की विधियाँ, सुरक्षित यौन, एच आई वी एड्स, प्रसूति एवं जनन स्वास्थ्य, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी। नेक्स्ट चैप्टर है आपका अनुवांशिकता एवं जैव विकास। इसमें अनुवांशिकता, मेंडल का योगदान क्या था या क्या है अनुवांशिकता में, लक्ष-, लक्षणों की वंशागति नियम, लिंग निर्धारण, संक्षिप्त परिचय, ज़्यादा नहीं पढ़ना है लेकिन संक्षिप्त परिचय इन सारी चीज़ों का आपको पढ़ाया जाएगा और आपको पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारा unit third is, unit third is प्राकृतिक घटनाएं। इसमें आपको फिजिक्स की यूनिट है ये दोस्तों, फिजिक्स की, अ, फिजिक्स के चैप्टर आएंगे इसमें। अब दोस्तों तीन पार्ट में होता है ये तो आपको पता ही होगा कि सत्तर नंबर में आपके पच्चीस नंबर के फिजिक्स पूछी जानी है, बीस नंबर की केमिस्ट्री और पच्चीस नंबर की बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान पूछी जाती है। तो थर्ड यूनिट में आपको वक्र पृष्ठ द्वारा प्रकाश का परावर्तन, ये फिजिक्स के चैप्टर होंगे इसमें। गोलीय दर्पणों द्वारा प्रतिबिंब का बनना, वक्रता केंद्र, मुख्य अक्ष, फोकस दूरी, दर्पण सूत्र, निगमन नहीं करना है, केवल आपको बताया जाएगा। अपवर्तन क्या होता है, लेंस सूत्र क्या है, अपवर्तनांक क्या है, अपवर्तन के नियम क्या हैं, आवर्धन क्या है, लेंस की क्षमता क्या है, और सबसे बड़ी बात कि मानव नेत्र में लेंसों का कार्य क्या है। दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दृष्टि दोष इसी चैप्टर में आता है, वो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। और प्रकाश का प्रकीर्णन is most important topic for board exams.
अगला है हमारा विद्युत का प्रभाव। वैद्युत का प्रभाव दोस्तों इसमें पढ़ना पड़ेगा हमें वैद्युत धारा, विभवांतर, विद्युत धारा, ओम का नियम, प्रतिरोध, प्रतिरोधकता, ये सारे टॉपिक छोटे छोटे हैं। आप बिल्कुल ना ऐसा मत समझिए, अब समझ लेना कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, बल्कि ये छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, बस एक परिभाषा होती है, एक फार्मूला इस तरह के होते हैं। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ करने के बस आपको अच्छे से नोट्स बना बना लेने चाहिए जिससे आपको परीक्षा के टाइम आसानी हो। वैद्युत शक्ति पीवीआई तथा आर में फॉर्मूला होता है एक अंतर संबंध, वो यहाँ पर आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर आता है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। चुंबकीय क्षेत्र, क्षेत्र रेखाएं, किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र परिनालिका में प्रवाहित विद्युत धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र प्रेरित विभवांतर, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के अंगूठे का नियम, विद्युत जनरेटर, विद्युत जनित दृष्ट धारा, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा, आवृत्ति दृष्ट धारा की तुलना में प्रत्यावर्ती धारा से लाभ, ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। And the next is unit five, प्राकृतिक संसाधन। प्राकृतिक संसाधन में आपको पढ़ाया जाएगा ऊर्जा के स्रोत, ऊर्जा के विभिन्न रूप क्या हैं, ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत। बिल्कुल आसान यूनिट है दोस्तों, बस आपको एक बार देखना है और बस दो तीन प्रश्न आप इससे उठा लो, इंपॉर्टेंट नोट्स बना लो। ये यूनिट आपकी पाँच अंक की है और ये आसानी से कवर हो जाएगी। ऊर्जा के स्रोत क्या है, नाभिकीय ऊर्जा क्या है, ज्वारीय ऊर्जा क्या है, बायोगैस ऊर्जा क्या है, नवीकरणीय और अनवीकरणीय ऊर्जा के स्रोतों की तुलना करनी है। हमारा पर्यावरण में परितंत्र, पर्यावरणीय समस्याएं, ओजोन परत का अपक्षयन, अपशिष्ट उत्पादन तथा निवारण, ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण तथा उचित उपयोग, वन तथा वन्य जीव, कोयला, पेट्रोलियम संरक्षण, इन सब चीज़ों को, जल संसाधन, प्राकृतिक संसाधनों का संपोषण, ये सारी चीज़ें बहुत आसान रहने वाली हैं आपके लिए। अब आपको ये देखना है कि अब आपको ये बताना है यहाँ से Exams with MS के स्टूडियो से आपको ये बताना है कि पेपर तीन पार्ट में डिवाइड होगा। पहला होगा फिजिक्स का पार्ट 25 मार्क्स, दूसरा होगा केमिस्ट्री का पार्ट यानी कि 20 नंबर का, और फिर होगा बायो का पार्ट यानी कि 25 नंबर का। लेकिन ये Syllabus आपका इतना है और Syllabus आपको यहीं से देखकर पढ़नी चाहिए। और सारी बुकों में जो भी आप टेक्स्ट बुक खरीदेंगे या आप क्वेश्चन बैंक खरीदेंगे तो उसमें इसी Syllabus के अकॉर्डिंग क्वेश्चन दिए होंगे, तो क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। क्वेश्चन पेपर भी आपको सारे दिखाएंगे, question paper, model paper, important questions, trip, tips, tricks, board exam tenth twelfth के लिए Exams with MS को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you and bye bye.